मामला हमीरपुर की राट का है जहां पर एक बार फिर चोरों ने एक घर को निशाना बनाया और लागों के माल और नगदी पर कर दिया हाथ साथ आपको बता दे कि जब से कोदवाली में नई कोदवाल निरिचक केदानाजी का इस्थाना अंत्रड हुआ है तब से राट में एक के बार एक लगाता चोरियों की घटनाये बढ़ती जा रही है पुलिस 20 दिनों में रोज चोरी हो रही है पर किसी एक भी चोरी का अभी तक खुलासा नहीं कर पाई राट खा परसासन पूरा हाथ पे हाथ रख कर बैटा है पता नहीं चोरी खोलने में अस्मर्थ है या माजरा कुछ और है पूरा परसासन हाथ पर हाथ बांदे बैटा है राट चेतर की जंता समध से परे है अब देखना यह है कि आगे परसासन इन चोरों पर लगाम लगा पाईगी या रोज ऐसी ही खटनाओ की सिकार आए दिन रोज नगर बासी और मंदिर मज्जीद में चोरी होती रहेगी जिस तरह लोग दूसरे सहर और राज्यों में बरसात के कारड आईबार से परिशान है उसी तरह राट में लोग चोरीों की बारदाद से बैसत में हैं लोगों की रातों की नीन हराम हो गई हैं बहीं पुलिस के हाथ कुछ नई लग पा रहा है लेकिन चोरों के दोनों हाथ में लड्डू नजर आ रहे हैं और चोर इस तरह से चोरियों की बारदात को अंजाम दे रहे हैं जैसे की पुलिस के साथ आख में चोली का खेल खेला जा रहा है हमीरपुर से सद्दाम हुसाइन की रिपोर्ट एसके अचनियूज कौन सा महला है क्या हो गया है आपकी घर में चोरियों आपके महले वालों को किसी को आठ नहीं मिली इस बात की गया आपको किसी पर सखे गया नहीं जी सब्सक्राइब क्या सामान गया है आपको बता दीए लागा बिल्कुल पेटी भी चली गई पाल है दो जोडी और पैसा है और पांच जार पाईया है और कना हो अच्छोट मोड़ों चामान है और चोटा लगवा कि टिर चला गया अब पर एक लाग के संतर उपर दो लाग दो लाग दो ला कर्यां के टोशन सर इसकी सुचिना आपने ठाणे में दी है दो कुई आया था अब अब इब देखे करा आप चलो हमार है और कघरा वी करां तुम चलो हमारे तुम कोई नी आया है यह इस जो हमारे